हेलो फ्रेंड आपका अपने चेनल लाणने स्टिचिंग में स्वागत है आज हम ब्लोज का डिजाइन बनाने जा रहे हैं इसके लिए देखें मुले को काट लिया है सोल्डर हमारी पाच इंच है लंबाई हमारी 13 इंच है चवडाई हमारी 9 इंच है पाच इंच पे हमने मुल काठे का निसान लाकर काठा है उपर से हम ढाई इंच गरी लेंगे और कि दीपना सहा पर साले नव इंच रखेंगे तो तो साले नव इंच पर निसान लगा लेते हैं और इहां से देखें बॉक्स बना लेंगे ये देखे हमने बॉक्स बना लिया है और इस तरह से देखे राउंड गले का सेप दे दिये हैं अब हम इसे कात लेंगे और हमारा गला कुछ इस तरह से दिख रहा है यहाँ पर देखी बलोज के कपले को फैला लेंगे पहले उसके उपर हम अस्तर के कपले को फैलाएंगे हर जगा पीन अटेच कर लेंगे और अब हम देखी उपर से गले की सिलाई लगा लेंगे अस्तर और कप्ड़े को मिलाते हुए नीचे साइड भी सिलाई लगा लेंगे यहां से देखी बीच के कप्ड़े को काटकर निकाल लेंगे हलका हलका कर पूरे गले पर लगा लेंगे और अब हम इसे पलट लेंगे अच्छी तरह से पलटने के बाद हम उपर से गले की सिलाई लगाएंगे और फ्रेंट जो लोग हमारे चैनल पर नहें हैं या फिर जिन लोगों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं सब्सक्राइब कर लिए बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करिए ताके हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे वीडियो पसंद आती है तब वीडियो को लाइक जरू करिए यहांपर देखिया अस्तर कप्डी को मिलाते हुए हमने चारो दोरफ शिलाय लगा लिया यहांपर हम दो कलर के चवकोर कप्ड़ा लिए हैं एको पहले दबरफोल करते हुए। लिए दूसरे को तिर्भुज बनाया और इस तरह से देखिए सिलाई लगा लेंगे तिये इस तरह का पैटन हमें त्यार कर लेना है इस तरह का पैटन हमें त्यार कर लेना है तो देखिए मैं बहुत सारा पैटन त्यार कर लिया है और अब अपने ब्लॉज के गले के उपर अ कर लेंगे इसके बाद देखिए हम यहाँ पर एक और पट्टी लिए हैं एक इंच की चौड़ी पट्टी है और इसे हम मोड़ते विए डोरी की तरह सिलाई कर लेंगे यह देखिए इस तरह से कि अठ alcanz लिए हैं और इहां पर देखिए पहल opinions का भी सेंटर कर लेंगे और इस तरह से देखिए निसान लगा लेंगे यह देखिए इस तरह से का भी तुछ। इसी तरह इधर साइड भी शिलाई लगा लेते हैं और अब हम देखि नीचे का दूनों प्लेट बना लेते हैं तो देखिए उन्हें बना लिया है प्लेट और अब हम देखिए उपर से गले की लैस लगाएंगे इस तरह से देखिए हम लैस लगा लिये हैं और यहाँ पर देखिए एक दोरी ले लिये हैं और इस तरह से देखिए लटकन तरह बना लिये हैं और इसे देखी इस तरह से अटाइच करके यहाँ पर सो बटन लगा लेनी है तो यह देखिए हमार अब लोड डिजाइन बनकर त्यार हो गया आपको यह डिजाइन के साथ लगाने चे कमेंट बॉक्स में लिखी गा और पसंद आने पर लाइक जिरू कर देखिए